Hello everyone, welcome back to the channel and I hope you all are doing really good. यहाँ पे जिस व्लॉग का मैंने एंड किया था लास्ट व्लॉग, उसी इवनिंग से यहाँ पे स्टार्ट है। सो, सबसे पहले मैंने यहाँ सुबह तो लॉन्ड्री की थी, अभी कपड़े सब कुछ तय करने हैं, लेकिन जब इस तरह के काम होते हैं ना, कहते हैं कि काम वैसे कुछ भी नहीं है लेकिन वैसे बहुत सारे काम है, बस ये वाली चल रही है अभी स्टोरी। सो, मैंने लॉन्ड्री की थी। सो, ये जो वेजिटेबल का टॉवेल वगैरह होता है वो मैं अलग से रखती हूँ। सो उसको उसको भी मैंने धोने डाल दिया था। सो वो लेके आ गई मुझे यहाँ पे ग्रीन चिली वगैरह धो के सुखानी थी। पपाया यहाँ कितने टाइम से पड़ा था, एक हफ्ते से ज़्यादा पक ही नहीं रहा था और पका, मैंने सोचा कि चलो अब तो पक जाना चाहिए। सो मैंने काटा तो अंदर तक फंगस आ गई थी इसके। सो सारा पपाया मैंने वेस्टेज कर दिया, मीन्स बिगड़ गया। और क्योंकि मुझे अभी इवनिंग टाइम था, मॉर्निंग में मैंने फ्रूट लिया नहीं था, जल्दी चले गए थे शादी में। सो फ्रूट मुझे चाहिए चाहिए दिन में एक एक टाइम, तो पता नहीं क्यों बॉडी मेरी मांगती है। सो सोचा चलो थोड़ा सा फ्रूट खा लूँ, सो पपाया ही खा लूँगी, लेकिन पपाया बिगड़ गया था। सो फिर मैंने मैंगो और स्ट्रॉबेरी ले ली। सो यहाँ पे मैं फिर से ऊपर आ गई हूँ, उसमें से आ, मुझे ड्राइंग मैट लेनी थी और जब ऊपर से मैं नीचे उतर रही थी लेके तो देखा बहुत ही अच्छी वाली बारिश बाहर हो रही थी। और ऐसे आज शुक्रवार है तो मेरा पूजा करना करना है मेरे को, तो मुझे फ्लावर चाहिए। मैंने सोचा देर से मैं तोड़ लूँगी, लेकिन अभी बारिश हो रही है और बहुत ही हैवी वाली होने वाली है आगे। तो सोचा चलो अभी से मैं इसे तोड़ के रख लेती हूँ अंदर, इससे मुझे बाहर निकलना निकलना ना पड़े इतनी हैवी बारिश में। तो वो मैं तोड़ के ले आई और मुझे मैं भीग गई थी। तो वैसे अभी ना वो छोटी छोटी वाली बूंदें हो रही है, बूंदाबांदी वाली, लेकिन फिर भी ठंड लग जाती है। सो मैंने यहाँ पे जैकेट लगा लिया और ये ड्राइंग मैट मुझे यहाँ लगाना था, जैसे मैंने कहा उसे भी मैंने धोने के लिए डाला था। आज कुछ खाना वगैरह नहीं बनाना था, तो इस तरह के सारे जो एक्स्ट्रा काम होते हैं ना वो निकाल लेते हैं, क्योंकि किचन से छुट्टी तो हमें मिलती नहीं है, कुछ भी कर लो। लेकिन हाँ, रसोई नहीं बनानी होती है, वो बड़ी बहुत बड़ी बेनिफिट्स हो जाती है, क्योंकि ऐसे लगता है कई बार हो जाता है कि बस ब्रेक मिल जाए इस किचन से। सो छोटे छोटे काम हम कर लेते हैं, इस तरह के एक्स्ट्रा काम जो होते हैं वो। सो यहाँ पे मेरी पूजा का टाइम हो गया है, मैं नहा धो के आ गई थी, पूजा कर लूँगी यहाँ पे। और बस। और लास्ट व्लॉग आप लोगों को सबको बहुत पसंद आया, so thank you so much. बस इसी तरह से आपका प्यार मुझे देते रहना। और ये अब हमारा हो गया है नेक्स्ट मॉर्निंग, यहाँ चाय बन रही है। हालांकि अभी मैंने ना एक आध हफ्ते से इस तरह का ट्राई स्टार्ट किया है कि मैं मॉर्निंग में जूस ले लेती हूँ और उसके बाद चाय पीती हूँ। और ये मौसमी बहन की सब मेहरबानी है, बस वो मुझे काफ़ी दिनों से फोर्स कर रही कि मम्मी तुम मॉर्निंग में चाय मत पियो, सबसे पहले ना आप जूस पी लो फिर ये चाय पीना। लेकिन जिसको भी पता होगा ना, जो चाय एडिक्टेड होते हैं वो चाय चाहिए ही चाहिए मॉर्निंग में।
लेकिन आज तो फिर शादी में जाना है, जूस एंड चाय दोनों का टाइम बिल्कुल नहीं था क्योंकि हम लोगों को दस बजे वहाँ पहुँचना है और पानी पीना, दवाई लेना, फिर चाय पीना, जूस लेना, ये सारा कुछ नहीं हो सकता है मॉर्निंग टाइम में इतना कुछ। तो मैंने बोला नहीं आज तो चलो, फिर बहाना भी मिल गया कि चाय <laughs> पीनी है सुबह। और यहाँ पे थोड़ी सी मिर्ची मेरी रह गई थी जिसके डंठल निकालने के, लेकिन जब चाय बन जाए तो इतनी मिर्ची भी नहीं हो सकती, वो चाय के बाद ही काम होता है। एक बार चाय कप में आ जाए फिर कुछ भी काम नहीं होता, पता नहीं क्यों चाय ही दिखती है। सो चाय वगैरह पीने के बाद जो बाकी मिर्ची रह गई थी उसको मैंने कर लिया। सो यहाँ पे मैंने दो सेट अलग किया है, एक को मैं इस तरह से मैंने बैग में रख लिया है, छोटी मिर्ची और बड़ी मिर्ची को, और एक जो बैच यहाँ पे दूसरा रखा है छोटी और बड़ी मिर्ची, जो एक थाई चिली है एंड एक सिरेनो चिली है। सिरेनो चिली बहुत ही अभी ना एकदम से माइल्ड फ्लेवर, बस काकड़ी देख लो आप, बिल्कुल भी क्यूकम्बर जैसा टेस्ट, कोई मिर्ची वाला टेस्ट ही नहीं है। सो इस हिसाब से मैं थोड़ी सी थाई चिली ले आई हूँ, सो जिससे मैं मिक्स करके इसे पीस करके रख सकूँ। सो यहाँ पे हम लोग शादी के लिए तैयार हो रहे हैं जाने के लिए। सो मैंने यहाँ इस ये वाली साड़ी पहनी है आज, आ, जो कौन सा कलर है, पीच पीच कलर है। और बस हम लोग तैयार होके निकल गए हैं यहाँ पे। और आज मैंने थोड़ी सी लिपस्टिक और मेकअप, फाउंडेशन नहीं लगाती हूँ मैं कभी भी, बस स्लाइड क्या कहते हैं, सनस्क्रीन, पाउडर, आईलाइनर। कल लिपस्टिक नहीं लगाई थी लेकिन आज मैंने लगा ली थोड़ी सी लिपस्टिक। सो बस तैयार हो गए हैं यहाँ से। बहुत ही थोड़ा सा मेकअप लेकिन किया है ज़रूर आज। शादी में होते हैं, जाना होता है तो लगता है कि थोड़े से बस सब होते हैं, पिक्चर वगैरह ले ले। और मास्क का बिल्कुल भी निकल गया है, सच मानिए यार, बहुत बिल्कुल ना ऑकवर्ड फील सा होता है बिना मास्क के। और हम लोग ना सब जगह मास्क पहन के जाते हैं तो सब हमारी तरह ऐसे देखते हैं कि जैसे हमें कुछ हुआ है, शायद हमें कोरोना हो गया है, बस इसी डाउट से हमें इस नज़र से देखते हैं। तो हमने भी अब निकाल दिया, I don't know ये सही है गलत है, मुझे नहीं, मेरे ख्याल से तो गलत ही हो रहा है, लेकिन अब क्या करें। सो यहाँ पे थोड़े बहुत टाइम हम लोग फिर से वही फाउंटेन के आगे खड़े थे। मौसमी मुझे खींच के ले गई कि मम्मी पूरी शादी ख़त्म हो जाएगी लेकिन तू यहाँ से नहीं खिसकेगी। सो मैं इसको बोल रही थी कि यार थोड़ी देर खड़े रह जा क्योंकि सारा फंक्शन पूरा हो जाएगा तो यहाँ क्राउड हो जाएगा, फिर बैठ नहीं पाऊँगी मैं, यहाँ खड़ी नहीं हो पाऊँगी, लेकिन वो मुझे खींच के ले गई। अच्छा, सो यहाँ हम आ जाते हैं शादी का खाना। बहुत सारे कमेंट आते हैं कि क्या आप शादी में जाते हो तो खाते हो वहाँ का खाना। सो डेफिनेटली यस, मैं एंजॉय करती हूँ। सारी रिस्ट्रिक्शन मैं घर पे ही कर रखती हूँ, बाहर जाती हूँ तो हाँ हाइजीन का ध्यान पूरा रखना है, फुल्ली हमें वो रखना है, लेकिन खाना वगैरह जो आपका दिल करे खा लो, उसके बाद किस तरह से मैनेज करना है वो आपको डेफिनेटली फॉलो करना है। और वो मैं आप लोगों के साथ बहुत बहुत ही बार शेयर कर चुकी हूँ कि आपकी बॉडी को किस तरह से टाइम टू टाइम आपको क्लेंस करना है। सो यहाँ पे खाने में आज रतालू का भजिया था, पूरन पोली थी, रोटी थी और वाइट ढोकला था, भात कढ़ी था और क्या था, पात्रा सुरन का नहीं, पात्रा एंड तुरिया का शाक था एंड और एक सब्जी थी, पनीर भुर्जी थी। वो मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है, लेकिन हाँ थोड़ी सी एक आध चम्मच की जितनी मैंने ली थी ट्राई करने के लिए। लेकिन और गोभी एंड बेल पेपर का संभारा था। बेल पेपर्स तो मेरे होता ही है, कहीं भी जाऊँ, मेरे घर में भी आपने देखा होगा मैं बहुत यूज़ करती हूँ और बाहर इस तरह भी जाते हैं तो किसी फॉर्म में मुझे मिल जाता है। अच्छा, सैलड भी था। सैलड मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, अनलेस बीन्स वगैरह के सैलड हो तो मैं खाती हूँ, लेकिन कच्चे सैलड मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है तो मैं वो नहीं लेती हूँ। अच्छा, आ गए यहाँ पे हम लोग वापस और उसके बाद यहाँ पे जो कपड़े थे वो सारे मैंने उल्टे कर दिए, क्योंकि इतना पसीना तो नहीं हो रहा था, क्योंकि वहाँ भी फुल एसी था, कार में भी एसी होता है और गर्मी, हाँ बहुत गर्मी है अभी, लेकिन अंदर एसी वगैरह था ना तो इतना पसीना तो नहीं हुआ था, लेकिन फिर भी इसे मैं थोड़े से बस कहते हैं ना एयर सर्कुलेशन आ जाए इस कपड़े में, अच्छे से इसकी हवा निकल जाए, हमारी बॉडी की स्मेल चली जाए, जो भी कुछ है सो उसे मैं रख दूँगी यहाँ पे फैला करके। उसके बाद हम लोग चले गए थे सैम्स के लिए, मेरी मेडिकेशन लेनी थी यहाँ से। निकले थे, सोचा चलो कपड़े चेंज करके हम लोग गए, सीधा जाने वाले थे, लेकिन फिर ना सब वो वियर्ड तरीके से देखते हैं, साड़ी वगैरह में रहते हैं तो। सो हम लोगों ने बस कपड़ा चेंज किया, यहाँ आ गए हम लोग फार्मेसी में मेडिसिन्स लेने। और आज तो फ्लावर्स की बस सभी जगह ऐसे ना लाइन लगी है, क्योंकि Mother's Day था टुमारो, इस इस हिसाब से। सो मौसमी भी बस मैं ले लूँ, मैं ले लूँ, मैंने बोला नहीं यार जाने देना, thirty dollars, twenty two, twenty five, thirty dollars की तू उसमें स्पेंड करेगी, उससे अच्छा है दो फ्लावर के मुझे और प्लांट ला के दे दे, मैं बाहर और लगा दूँगी, प्लांटिंग कर लूँगी, और उसमें से तू मुझे रोज़ एक एक ला के देते रहना और हैप्पी Mother's Day करते रहना। <laughs> सो मैंने उसको मना कर दिया। यहाँ मैं ब्लड प्रेशर चेक कर रही थी तो आप देख सकते हो one, one hundred eleven over seventy nine show हो रहा है। मैंने सोचा चलो फार्मेसी के उसमें भी मैं देख लेती हूँ कितना है ब्लड प्रेशर। सो 179। अच्छा, बहुत ही अच्छा है ब्लड प्रेशर अभी तो। पनीर मैं बना के इस तरह से रखती हूँ। मौसमी हम लोग घर आ गए तो छोटी मोटी भूख लगती है ना, बच्चों को थोड़ी ज़्यादा लग जाती है फिर, सो और पनीर है तो थोड़ी सी उसको फीलिंग भी आ जाएगी। सो पनीर और क्रैकर्स वो खा लेगी यहाँ पे। सो कंटेनर में भर के इस तरह से रख लेते हैं तो कुछ भी इस तरह की छोटी मोटी भूख हो तो वो एंजॉय कर सके। सो ये है नेक्स्ट डे संडे का ब्लॉग, संडे का दिन मीन्स। और सुबह से मैंने कोई कैमरा नहीं उठाया क्योंकि पूरा घर हम माँ बेटी ने मिलके इतने अच्छे से क्लीन कर लिया। कुछ भी किचन में आज भी नहीं पका है क्योंकि Mother's Day था तो मौसमी की इच्छा थी कि मम्मी फ्लावर्स तो नहीं लेने दिया तुमने, लेकिन आज पिज़्ज़ा ऑर्डर करेंगे। इससे मैंने बोला चलो ठीक है।
सो आज भी कोई कुकिंग नहीं करनी थी, सो बस इसका फुल्ली फ़ायदा उठाया गया घर cleaning करके। सो यहाँ पे हम लोग आज पिज़्ज़ा ऑर्डर करेंगे और आप लोगों ने Mother's Day पे क्या किया ज़रूर से मेरे साथ शेयर करना। और यहाँ पे मौसमी ने फिर यार्ड में से मुझे फ्लावर ला के दिए, मैंने इस तरह से इसे इस छोटे से पॉट में रख लिया है, मिट्टी का जो घड़ा है उसके अंदर। सो हाँ, बस इस तरह से हम लोगों का Mother's Day गया, इस तरह के हम लोगों के ये तीन दिन गए। सो ये मैंने तीन दिन का ब्लॉग यहाँ पे शूट किया है। सो चलिए फिर मिलते हैं अगले ब्लॉग में। Until then take care and bye bye.